पिछले 50 वर्स की सब सरकारों ने, केंद्र सरकारों ने 50 सान में जितनी मदद की है, उससे ज़्यादा पचीस महिने में हमारी सरकार ने गुवा को मदद की है, आप कर्पना कर सकते हैं, एक तरफ 50 सान का टोटल और दूसरी तरफ 25 महिने का टोटल, ये गती है हमारी, ये हमारी दिशा है, और इसलिए भाईयों भेनो, मैं गोवा माच्चियों से आज भी सेथ आगरा करने आया हूँ, चार तारीक को अम्मतदान करेंगे, और गोवा को एक दुर्भाग्या है, यहाँ अच्छा करने का उमंग वाले नेताओं से ज़्यादा, दूसरे का बुरा करने में आनंद आने वाले नेताओं की संक्या ज़्यादा है, उनको इस बात में आनंड़ी आता है, जलो गोवा का बना हो, यह भी नहीं एक मैं कुझ अठ्छा करूंगा, उनका तो यह है, मैं मरू तो मरू लेकिन तुझे न छोड़ू, मेरे गोवावासी, ये जो वोट कटाऊं वो हैं न, वोट काटरे वाले लोग, ये लोगतंतर का जेव काट लेते, ये लोगतंतर के जेव कात्रे हैं, और लोगतंत्र के जो जेब कत्रे होते हैं, वो किसी के लिए भला नहीं चाहते हैं, वो सिरब भोट काट कार करके लोगतंत्र की जेब काट लेते हैं, और लोगतंत्र को नीचा दिखाने का लोगतंत्र को भीक करने का प्रयास करते हैं, देश को प्रस्थाचार से मुक्त करान करेंगे एक इमानदार प्रयास का इसा होंगे और इसलिए में आज गोवा बात्षियों से अनुरोद करने आया कि चार तारीकों मतदान है कि सरवाधिक मतदान हो फिर एक बार गोवा को स्थीर सरकार मिले कमफर्टबल मैजोरिटी के साथ भारतिये जनता पार्टी के सरकार बने फिर एक बार कमल पूरी ताकत से खिले और जैसे कमल खिले वैसे मेरा गोवा भी खिले